बच्चों, आज हम लोग CLASS 8 Rainbow का Lesson 1 Another Chance का EXERCISE यानी कि QUESTION ANSWER करेंगे। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आगे आने वाले सभी चैप्टर के QUESTION ANSWER आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे। तो जिसमें पहला क्वेश्चन है, नीचे दिए हुए क्वेश्चंस के आपको आंसर देने हैं। पहला क्वेश्चन जिसमें से है, Why do we wish for another chance. हम लोग दूसरे चांस की, दूसरे अवसर की कामना क्यों करते हैं, हम लोग क्यों विश करते हैं कि हम लोग को दूसरा चांस मिले। तो इसका आंसर आप लोग लिख लेंगे, to correct our mistakes in order to make a new beginning we wish for another chance. हम लोग दूसरे अवसर की कामना इसलिए करते हैं ताकि हम अपनी गलतियों को क्या करें, करेक्ट कर सकें, सुधार सकें और एक नई शुरुआत कर सकें। इसी वजह से हम लोग एक दूसरे चांस की इच्छा रखते हैं। तो बच्चों, मैं आपको प्रश्न का हिंदी मतलब भी समझाते चल रहा हूँ, इसका आंसर भी बता रहा हूँ और उसके साथ आंसर का hindi meaning भी आपको समझाते हुए चल रहा हूँ। तो अगर आपको लग रहा होगा कि मैं बहुत फास्ट पढ़ा रहा हूँ तो आप वीडियो को पॉज कर लेंगे और उसके बाद इसका आंसर अपनी कॉपी में लिख लेंगे या फिर बुक पर मार्क कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है, what does it take to make a brand new start. ठीक है, एक शुद्ध, एक बहुत एक नया स्टार्ट करने के लिए क्या चाहिए होता है। ठीक है, तो इसका आंसर आप लोग लिख लेंगे, we need to have a strong desire to try once again with all our heart. ठीक है, हमको पूरे दिल से एक बहुत ही स्ट्रांग, बहुत ही मजबूत इच्छा शक्ति, दृढ़ इच्छा शक्ति चाहिए होगी। ठीक है, to make a brand new start, एक नई शुरुआत करने के लिए, एक बड़ी नई शुरुआत करने के लिए हमको पूरे दिल से एक मजबूत दृढ़ इच्छा से शुरुआत करनी होगी। ठीक है, तो हमको एक दृढ़ इच्छा चाहिए उसके लिए। अगला है, why should we never give up in despair. हमको निराशा में कभी भी गिव अप यानी कि हार नहीं माननी चाहिए। ऐसा क्यों कहा गया है, क्यों हमको निराशा में कभी भी हार नहीं माननी चाहिए? तो इसका आंसर है, we should never give up in despair because there is always a hope to start everything fresh and there is a new tomorrow. हमको कभी भी निराशा में हार नहीं माननी चाहिए क्योंकि there is always a hope to start everything afresh, क्योंकि हर चीज को एक नया स्टार्ट करने के लिए, नई शुरुआत करने के लिए एक होप होती है। And there is a new tomorrow, जैसे कि रात के बाद सुबह होती है, एक नया कल होता है, वैसे ही हमेशा निराशा के बाद एक उम्मीद की किरण होती है ताकि हम लोग सभी कुछ एकदम अच्छा हो जाएगा और हम लोग अच्छे से किसी चीज़ की शुरुआत कर सकते हैं।
अगला है what lesson do we learn from the poem. Poem से हम लोगों ने क्या सबक लिया, क्या सीखा, तो इसका आंसर हम लोग लिख देंगे although we commit mistakes and face failure there is always a hope for a next chance in our life. ठीक है, भले ही हम लोग गलतियां करते हैं, ठीक है, और फेल हो जाते हैं, लेकिन उसके बाद भी हमारे जीवन में एक दूसरे चांस की क्या होती है, होप होती है, हमको एक उम्मीद होती है कि हमको दूसरा एक चांस मिलेगा। ठीक है, we must have a strong desire to try and make our life and our world better. ठीक है, हमको एक दृढ़ इच्छा शक्ति चाहिए होगी, क्या करने के लिए, try and make our life and our world better, हमारे जीवन को और हमारी दुनिया को और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए हमको एक दृढ़ इच्छा शक्ति की आवश्यकता होगी। यही सबक हमको इस लेसन से मिलता है। क्वेश्चन नंबर 2 है match the following to complete the lines of the poem. ठीक है, ये जो लाइंस है, ठीक है, ये शुरू की लाइंस है और ये लास्ट की लाइंस है, तो इन दोनों लाइंस को क्या करना है, मिलाकर और लाइन को पूरे स्टेटमेंट को कंप्लीट करनी है। तो a chance to blot out और मिस्टेक, ठीक है, इसका हो जाएगा it only takes a deep desire, ये हो जाएगा to add a little sunshine, ये इसका हो जाएगा, और so never give up in despair. तो इसको आप लोग अगर अपनी बुक में मार्क कर सकते हैं तो बुक में मार्क कर लेंगे, अदरवाइज अपनी कॉपी में नोट कर लेंगे। अब आते हैं वर्ड पावर की तरफ। इसमें लिखा हुआ है read the poem and write the antonyms of the following words. Antonyms का मतलब होता है विलोम, यानी कि उल्टा। तो यहाँ पर जो वर्ड्स लिखे हुए जैसे सक्सेस, सक्सेस का मतलब होता है सफल, तो इसका एंटोनिम्स या विलोम हो जाएगा फेलियर, यानी कि असफल। ओल्ड का न्यू, ओल्ड मतलब पुराना, न्यू मतलब नया। शैलो का डीप, शैलो मतलब उथला, डीप मतलब गहरा। नेवर का कभी नहीं, ऑलवेज का हमेशा। एंड का बिगनिंग हो जाएगा, एंड मतलब समाप्त, बिगनिंग मतलब शुरुआत, डिस्पेयर मतलब निराशा और होप मतलब आशा या उम्मीद। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के तरफ। Write 3 rhyming words for the words given below. ठीक है, ये जो नीचे वर्ड्स दिए हुए हैं इनके 3 राइमिंग वर्ड्स, तुकात्मक शब्द आपको लिखने हैं जो बोलने में इन्हीं के जैसे लगते हैं। जैसे एट, एट का डेट हो जाएगा, गेट हो जाएगा, ग्रेट हो जाएगा। आप देखेंगे सभी बोलने में एक जैसे ही लग रहा है। अगला है फेस, फेस का लेस, ट्रेस, ग्रेस लिख सकते हैं। चिन का बिन, ग्रीन, पिन, और ऐसे ही न्यू का ड्यू, स्यू, फ्यू। ठीक है, तो इन सबको आप अपनी बुक पर भी लिख सकते हैं, कॉपी पर भी लिख सकते हैं। अगला है एक्टिविटी। इसमें क्या करना है, a number has been given to each letter of the alphabet in the table below. Her alphabet के लिए एक नंबर दिया, दे दिया गया, जैसे ए के लिए 1 दे दिया गया है, बी के लिए 2 दे दिया गया, सी के लिए 3 दे दिया गया है, ऐसे ही जेड के लिए 26 दे दिया गया है। लाइन से सभी को दे दिया गया है।
आगे क्या करना है, read the table and decode the message. अब टेबल जो नीचे दिया हुआ है उस मैसेज को क्या करना है, डिकोड करना है। The first word has been decoded, ठीक है। जैसे यहाँ आपको दी, दिया होगा और इस शब्द, इस नंबर्स की मदद से हमको क्या लिखना है, कैरेक्टर्स लिखने हैं और उससे एक शब्द बनेगा, ठीक है। तो इससे आप देखेंगे कि नेवर बना हुआ है। आगे आपको ये लिखा हुआ है तो आप सेवन में देखेंगे क्या है, सेवन में है जी, नाइन में क्या है आई, ट्वेंटी टू में क्या है वी और फाइव में क्या है, फाइव में है आपका ई। तो गिव हो गया। और ऐसे ही आपका ट्वेंटी वन सिक्सटीन में यूपी, ठीक है। तो नेवर गिव अप बन जाएगा। अब ऐसे ही लिखे हुए हैं, इसको आप लोग देखकर और अपनी बुक में लिख लेंगे या अपनी कॉपी में बनाकर लिख लेंगे। तो उम्मीद करता हूं कि सभी क्वेश्चन के आंसर आपने अपनी कॉपी में लिख लिए होंगे या बुक में टिक कर लिए होंगे। अगर आप किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं लिख पाए तो आप वीडियो को पीछे करके और उसका आंसर लिख लेंगे। तो ये वीडियो आपको जरा सी भी लाभप्रद लगी, जरा सी भी हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करें और आगे आने वाले सभी चैप्टर के वीडियोस हम लोग इस चैनल पर देखते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई समस्या है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें, अपना ख्याल रखें। Thank you, bye bye.